दोस्तों रितिक रोशन के डांस के दिवाने तो खेर हम सभी हैं लेकिन उमंग आवोर्ड में उनके परफॉर्मेंस को देखने के बाद वहाँ बैठी कृती सेनन से लेकर वहाँ बॉलिवुड की टाइकर सुल्तान सल्मान खान का रियक्शन देखने लाइक था जी हाँ दोस्तों बताएंगे आपको इस पूरे मोमेंट के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आप भी रितिक रोशन और सल्मान खान को एक साथ एक फिल्म में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर किचवेगा दरसल दोस्तों आपको बता दें ये मोमेंट ह है उमंग अवार्ड शो का जी हाँ दोस्तों ये एक ऐसा अवार्ड शो है जो की बॉलिवुड की तरफ से किया जाता है मुंबई पुलिस को सम्मान देने के लिए और इस लिए इस अवार्ड शो में बॉलिवुड के तमाम सेलिब्रिटीज एक साथ नजर आते हैं दोस्तो आपको बता दें रितिक रोशन की एंट्री होती है और वो अपने घूंगरु बांथ वाले गाने पर परफॉर्म करते हैं और जिस तरीके से रितिक रोशन परफॉर्म कर रहे थे मानो समाई बद चुका था यहां तक कि वहां बैठे ग्रिदी सैनन के तो जैसे होशी रहे थे और यहां तक कि बॉलेवुड के टाइगर सुल्तान सल्मान खान भी रितिक रोशन को काफी प्रेस कर रहे थे दरसल आपको बता दें कि जब करन अर्जुन की मूवी शूट हो रही थी तो उस समय रितिक रोशन सल्मान खान के असिस्टेंट हुआ करते थे यानि कि असिस्टेंट डिरेक्टर के तौर पर उस मूवी में काम कर रहे थे और तब से सल्मान खान और रितिक रोशन की बॉंडिंग काफी अच्छी है और इसलिए रितिक रोशन के डान्स को सल्मान खान भी काफी अच्छे तरीके से एंज्जॉय करते नसर आए वैसे दोस्तों आपका फेवरेट सुपरस्टार कौन है कॉमेंट में जरूर बताईए और अभी तक हमारे चैनल बॉलिवुड गपशप को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करने धन्यवाद